देवियों और सज्जनों, नमस्कार। आज की इस खुशनुमा सुहावनी सुबह में आप सबों का तहे दिल से मैं स्वागत करता हूँ। मैं श्री निरंजन वर्मा जी से दरख्वास्त करूँगा कि वो राजीव दीक्षित को मंच पर ले आएँ। व्याख्यान से पहले मैं प्रभावती जयप्रकाश सेवा केंद्र, जो इस कार्यक्रम के आयोजक हैं, उनका मैं परिचय देना चाहूँगा। यह एक ऐसी संस्था है जो पिछले 25 वर्षों से तमिलनाडु के सुदूर गाँवों से आर्थिक रूप से निहायत गरीब और दुर्भाग्य से जो पोलियो ग्रसित भी हैं, ऐसे 200 बच्चों का वहाँ लालन पालन, पढ़ाई लिखाई, उनकी चिकित्सा, उनका खान पान, उनका कपड़ा सब कुछ मुहैया कराया जाता है। और यह करीब 35 किलोमीटर दूर यहाँ से गुड़वांचेरी गाँव में स्थित है। आपको जब भी मौका मिले कृपया वहाँ जाएँ और देखें कितना बड़ा मानवीय कार्य वहाँ हो रहा है। और इस मानवीय कार्य के पीछे जिस हस्ती का सबसे बड़ा हाथ है वो है हमारे देव स्वरूप आदरणीय श्री शोभा कांत जी। मैं उनसे आदर करूँगा, दरख्वास्त करूँगा कि वो मंच पर आएँ। अब मैं मुखातिब हो रहा हूँ श्री राजीव भाई की ओर। राजीव भाई किसी परिचय के मोहताज नहीं है, पूरा देश उन्हें जानता है कि उनका राष्ट्र चिंतन और जो राष्ट्रीय चेतना की बात वो पिछले 15-20 वर्षों से करते आ रहे हैं, उसने ऐसी जागरूकता फैलाई है जिसके लिए लोग उन्हें हर बार सम्मानित करते हैं। ऐसे राजीव भाई, जहाँ भी राष्ट्रीय चिंतन की बात होगी, जहाँ भी संस्कृति की बात होगी, हमारी धरोहर की बात होगी, वहाँ राजीव भाई का नाम शीर्ष पे लिया जाएगा, यह हम सब जानते हैं। और आज वो हमारे रूप, हमारे बीच में एक दूसरे अवतार के रूप में उपस्थित हुए हैं। वो राष्ट्र धर्म की बात भी करेंगे, लेकिन सबसे ज़्यादा बात वो करेंगे हमारे स्वास्थ्य के बारे में, क्योंकि शरीर अगर स्वस्थ रहेगा तो राष्ट्र धर्म और राष्ट्रीय चेतना हम फैला पाएँगे। इसीलिए इन्होंने एक नया एक रूप लेके हमारे बीच में वो उपस्थित हुए हैं और वो शरीर की बात करेंगे। यह शरीर जो इस सृष्टि की सबसे बड़ी देन है, इस पृथ्वी पर यह शरीर जो है वो अनमोल है। उस शरीर के बारे में हम उतना नहीं जानते जितना कि हमें जानना चाहिए। और इस शरीर के लिए बहुत सारे ऋषि मुनियों ने अपने अपने तरीके से हमें बताया है, उन्होंने अपने अनुभवों को ग्रंथों में लिखा है, लेकिन जिसे हम पढ़ नहीं पा रहे हैं, ये राजीव दीक्षित जी ऐसे हैं जिन्होंने अष्टांग संग्रह और अष्टांग हृदय, जो ऋषि वाग्भट ने लिखा था, उस पर पिछले तीन वर्षों से ऐसा शोध किया है, उसमें इतनी गहन अध्ययन किया है और उन्होंने हम लोगों के बीच में उसको लाने की कोशिश की है बहुत ही सरल और सहज तरीके से कि उन सूत्रों का अगर हम अपने जीवन में, जो कि बहुत ही सरल है, उसे अगर हम अपने जीवन में उतारें तो हम बहुत ही, बहुत ज़्यादा उम्र तक बिना किसी डॉक्टर या वैद्य के हम लोग जी सकते हैं। तो मैं अब ज़्यादा नहीं बताना चाहूँगा और मैं अब ये पूरा मंच इस नए कलेवर के साथ एक नए अवतार के रूप में उपस्थित राजीव दीक्षित को सौंपता हूँ। उससे पहले मैं उन्हें सम्मानित करना चाहूँगा। मैं श्री बंसीलाल जी बजाज, जिन्होंने हमें मीडिया के रूप में बहुत अपने पत्रिका में बहुत ज़्यादा हम महत्व दिया पिछले एक महीनों से, मैं चाहूँगा कि वो आएँ और माला द्वारा उनका स्वागत करें। श्री शोभाकांत जी शॉल उड़ाकर उनको सम्मानित करेंगे। अब पूरा मंच राजीव दीक्षित को समर्पित है और मैं चाहूँगा कि अपने मोबाइल फोन्स को या तो स्विच ऑफ कर लें या फिर उसे साइलेंट मोड में डाल दें, क्योंकि स्वास्थ्य के लिए या स्वस्थ होने के लिए यह हमारा पहला चरण होगा। श्री राजीव दीक्षित जी।
Chennai नगर के सभी सम्माननीय नागरिक बंधुओं, माताओं, बहनों, मैं बहुत आभारी हूँ आप सभी का और विशेष रूप से श्री शोभाकांत जी का, प्रदीप भाई का, निरंजन भाई का, मेघानी भाई, इन सबका बहुत आभारी हूँ कि इन सब की प्रेरणा से मुझे आपके बीच में एक ऐसे विषय पर बात करने का मौका मिला जिन विषयों पर मैं पहले बात नहीं करता था। हमारी जो चिकित्सा और स्वास्थ्य का विषय है, इस पर बात करने की प्रेरणा मुझे पिछले तीन चार साल पहले हुई, जब मैंने भारत सरकार को एक पत्र लिखा था। मैंने भारत देश की सरकार के स्वास्थ्य मंत्री को एक पत्र लिखा था, ये जानने के लिए कि हमारे देश के लोगों की स्वास्थ्य की स्थिति क्या है। हमारे देश की सरकार हर 10-10 साल में एक जनसंख्या की गणना कराती है, जिसको सेंसस कहते हैं हमारे देश में। तो जब सेंसस होता है तब उस समय ये भी गणना की जाती है कि कितने लोग बीमार हैं, किन को क्या-क्या बीमारी है और कितने लोग स्वस्थ हैं, कितने संपूर्ण स्वस्थ हैं, कितने आधे स्वस्थ हैं। तो मैंने आज से लगभग चार साल पहले एक पत्र लिखा था स्वास्थ्य मंत्री को और उसमें एक ही प्रश्न पूछा था कि भारत के लोगों की स्वास्थ्य की स्थिति क्या है।
तो हमारे देश के मंत्री महोदय के सचिव ने, सेक्रेटरी ने उत्तर दिया कि देश के लोगों की स्वास्थ्य की जो स्थिति है, उसके लिए हम आपको पूरा डाटा भेज रहे हैं, आप उसका अध्ययन करके खुद अंदाज़ा लगा लीजिए। तो सरकार ने जो मुझको डाटा भेजा, वो एक दो पन्ने का नहीं था, वो काफ़ी छः सात सौ पन्ने का मोटा सा एक पुलिंदा था। उसमें जो सेंसस की रिपोर्ट थी, वो पूरी उन्होंने लिखी थी। वो पढ़कर मुझे बहुत परेशानी हो गई। परेशानी क्या हो गई कि उसमें उन्होंने बताया कि लगभग 112 करोड़ लोग इस देश में रहते हैं और 112 करोड़ लोगों में स्वस्थ लोगों की संख्या गिनती की 25 से 30 करोड़ है बस। 25 से 30 करोड़ लोग ऐसे हैं इस देश में जिनको स्वस्थ कहा जा सकता है, जिनको किसी तरह का कोई रोग नहीं है, शारीरिक रूप से भी और मानसिक रूप से भी। बाकी जितने भी लोग हैं, सभी को कुछ न कुछ तकलीफें हैं। जैसे भारत सरकार के विशेषज्ञों ने यह कहा कि पाँच करोड़ लोग इस देश में हैं जिनको डायबिटीज़ है, मधुमेह है, खराब बीमारी है। दुनिया के ज़्यादातर डॉक्टर कहते हैं कि ये जल्दी ठीक नहीं होने वाली बीमारी है और ये पाँच करोड़ लोगों को हो गई है। और विशेषज्ञ ये कहते हैं उस रिपोर्ट में कि अगर यही गति और रफ्तार से डायबिटीज़ बढ़ती गई तो अगले 2014 तक लगभग 10 से 12 करोड़ लोगों को ये होगी। फिर उस रिपोर्ट में उन्होंने कहा है कि 12 से 13 करोड़ लोग ऐसे हैं जिनको लंग्स इन्फेक्शन की भिन्न भिन्न बीमारियाँ हैं, जैसे दमा है, अस्थमा है, सांस फूलती है, ब्रोंकियल अस्थमा है, ट्यूबरकुलोसिस है, ऐसे 12-13 करोड़ लोग। फिर वो विशेषज्ञों की रिपोर्ट कहती है कि भारत में लगभग 15-16 करोड़ लोग हैं जिनको घुटनों का दर्द, कमर का दर्द, कंधे का दर्द, हड्डियों का दर्द, जिसको आप संधिवात कहते हैं सरल भाषा में, ये हड्डियों के जोड़ों के दर्द की बीमारियाँ हैं। फिर उसी रिपोर्ट में बताया गया है कि 9 से 10 करोड़ लोग हैं जिनको पेट का कुछ न कुछ तकलीफ है, जिनको पित्त की बीमारियों के द्वारा हम लोग अक्सर परिभाषित करते हैं। गैस बनना, एसिडिटी होना, अल्सर होना, पेप्टिक अल्सर होना, हाइपर एसिडिटी होना वगैरह वगैरह। और ये सब मैं पढ़ता गया और एक जगह लिखा हुआ था रिपोर्ट में, बहुत परेशान करने वाली बात, कि 20 से 22 करोड़ लोग हैं जिनको आँखों की कुछ ना कुछ बीमारी है, या तो कम दिखता है या बिल्कुल नहीं दिखता, रात में नहीं दिखता, दिन में दिखता है तो रंग का अंतर पता नहीं चलता। हम लोग अंग्रेजी में उनको नाइट ब्लाइंडनेस या कलर ब्लाइंडनेस या ग्लूकोमा जैसी बीमारियों से परिभाषित करते हैं। और ये पढ़ते पढ़ते मैं परेशान होता गया।
अंत में रिपोर्ट के आखिरी हिस्से में सरकार की तरफ से ये बताया गया था कि ये सब बीमारियाँ तो हैं और सरकार इनके लिए क्या-क्या प्रयास कर रही है। हर साल केंद्र सरकार का बजट है इन बीमारियों को ठीक करने के लिए, वो करीब छियानवे हजार करोड़ रुपए का है, परोक्ष और प्रत्यक्ष दोनों मिलाकर, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। फिर राज्य सरकारों के अलग-अलग बजट हैं। उन्होंने बताया कि जैसे तमिलनाडु की राज्य सरकार का बजट पैंतीस हजार करोड़ का है, आंध्र प्रदेश की सरकार का बजट अट्ठाईस हजार करोड़ का है। ऐसे अलग-अलग राज्यों की सरकारों का बजट है। केंद्र सरकार का बजट और राज्य सरकार का बजट दोनों मिलाकर औसतन मैंने निकाला तो लगभग एक सवा लाख करोड़ रुपए का खर्चा है सरकार की तरफ से। फिर ये पूरी रिपोर्ट पढ़ने के बाद और एक हिस्सा है रिपोर्ट का कि भारत की सरकार कहती है कि विभिन्न बीमारियों का इलाज करने के लिए इस देश में जो डॉक्टरों की संख्या है, जो रजिस्टर्ड हैं, वो तेईस लाख हैं। एमबीबीएस, एमडी, एमएस, बीएएमएस माने आयुर्वेद के और प्लस बीएचएमएस होम्योपैथी के, तीनों विधाओं के, होम्योपैथी, आयुर्वेद और एलोपैथी, तीनों मिलाकर सरकार कहती है कि तेईस लाख डॉक्टर हैं जो रजिस्टर्ड हैं। अब तेईस लाख डॉक्टर और लगभग सत्तर से पिचहत्तर करोड़ मरीज या बल्कि अस्सी करोड़ मरीज, तो मैंने हिसाब निकाला कि एक डॉक्टर कितने लोगों का इलाज कर सकता है। अगर ईमानदारी से कोई डॉक्टर सवेरे से शाम तक, सवेरे सात बजे से शाम सात बजे तक क्लिनिक में काम करे तो ज्यादा से ज्यादा पचास लोगों को वो देख सकता है। अब तेईस लाख डॉक्टर हैं और पचास का उसमें गुणा कर दो तो बीमारों की संख्या और जिनका इलाज हो पा रहा है उनकी संख्या में जमीन आसमान का अंतर है। फिर मैंने एक दूसरा पत्र लिखा और मैंने स्वास्थ्य मंत्री को यह कहा कि ये डॉक्टरों की संख्या तो पर्याप्त नहीं है बीमारों का इलाज करने के लिए, क्या सरकार की ऐसी कोई योजना है कि डॉक्टरों की संख्या बढ़ाई जाए? तो मंत्री के यहाँ से पत्र आ गया कि भारत की सरकार और राज्य की सरकारों ने अब तक जितने डॉक्टर्स बनाए हैं इनको बनाने में करीब दस लाख करोड़ से ज्यादा का खर्च हो चुका है। अगर ये संख्या हम दुगनी करें तो बीस लाख करोड़ रुपए हमें चाहिए, सरकार के पास इतना धन उपलब्ध नहीं है, इसलिए ये व्यवस्था कैसे आगे बढ़ेगी मालूम नहीं। फिर मैंने भारत सरकार को याद दिलाया कि भारत सरकार ने एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता किया हुआ है जिसमें कई देश शामिल हैं और वो समझौते का टाइटल है 2014 तक सभी स्वस्थ। भारत में सन 2014 तक सभी को स्वस्थ हो जाना है, ये सरकार का समझौता है। तो 2014 तक कैसे होने वाला है? मुझे नहीं लगता कि कोई होने की संभावना है। और सरकार स्वीकार करती है कि जिस गति से सरकार काम कर रही है, अगर सभी हिंदुस्तानियों को स्वास्थ्य दिया जाए, चिकित्सा दी जाए, तो कम से कम साढ़े तीन सौ साल लगेंगे।
ये कैलकुलेशन मैंने कैसे निकाला? हर साल जितने डॉक्टर इस देश में पढ़कर निकल रहे हैं, एलोपैथी, होम्योपैथी और आयुर्वेद के, और उसमें देश का जो ग्रोथ रेट है 10 परसेंट वो जोड़कर हर साल उनकी संख्या बढ़ती जाए तो साढ़े तीन सौ साल में सभी को चिकित्सा और स्वास्थ्य मिल जाएगा। अब पता नहीं साढ़े तीन सौ साल में कितने जीवित बचेंगे और कितने यहाँ से चले जाएँगे। अब मेरी एक जो दुख की बात है मन की वो ये कि साढ़े तीन सौ साल में जनसंख्या अगर जो बढ़ रही है उसको जोड़ दिया इसमें तो किसी को भी स्वास्थ्य कभी भी उपलब्ध नहीं हो सकेगा। जब ये जानकारी मुझे आई तो मैं बहुत परेशान हुआ और मैंने सोचा कि ये तो बड़ी गंभीर स्थिति है। फ़िलहाल पिछले कुछ वर्षों से मैं स्वामी रामदेव जी के साथ जुड़ा हूँ। उनसे जब मैंने इन सब विषयों पर चर्चा की तो वो भी कहते हैं कि बात तो बहुत गंभीर है। सबको स्वास्थ्य मिलना सरकार के बूते का और सरकार के दम पर और चिकित्सा जो चल रही है इस देश में उसके दम पर तो संभव नहीं है, कोई और रास्ता ढूंढना पड़ेगा। अब दूसरा रास्ता ढूँढने के लिए मैंने भारत देश के कई बड़े चिकित्सकों से बात करना शुरू किया, ऐसे वैद्यों से बात करना शुरू किया जो आयुर्वेद के बड़े पंडित माने जाते हैं इस देश में। विशेष रूप से एक वैद्य हैं हार्डीकर, पूना में रहते हैं और उनका भारत में बहुत बड़ा ऊँचा स्थान है। आजकल हिंदुस्तान के आयुर्वेद चिकित्सा के जो विशेषज्ञ हैं वो उनको आधुनिक चरक कहते हैं। इतनी ऊँची स्थिति है उनकी, हार्डीकर जी की। उम्र उनकी लगभग पिचासी वर्ष हो चुकी है। मैंने हार्डीकर जी से कहा कि भारत की चिकित्सा की जो स्थिति है वो ये है, सरकार कहती है, आप क्या मानते हैं? तो उन्होंने कहा कि भारत में किसी को भी सरकार के भरोसे चिकित्सा कभी नहीं मिल सकती। अगर कोई व्यक्ति चाहे तो अपनी चिकित्सा स्वयं करे, तभी रास्ता खुलेगा और कोई रास्ता नहीं। हार्डीकर जी ने एक दिन मुझे कहा कि तुम जानते हो 200 साल पहले हिंदुस्तान में लोग बीमार नहीं थे इतने। तो मैंने कहा आप कैसे कहते हैं? उन्होंने कहा स्टेटिस्टिक्स देख लो, आंकड़े देख लो। तो 200 साल पहले के भारत के लोगों के चिकित्सा और स्वास्थ्य के आंकड़े मैंने इकट्ठे किए जो अंग्रेजों की सरकार के द्वारा तैयार किए गए थे, क्योंकि उस समय भारत में अंग्रेजों की सरकार चलती थी। तो मुझे हैरानी हुई कि आज जितने बीमार हैं और उस समय जितने बीमार थे, आज जितनी जनसंख्या है और 200 साल पहले जितनी जनसंख्या है, वो सब बातों को ध्यान में रखते हुए मैं अगर आपको सरल भाषा में कहूँ कि अगर आज 100 प्रतिशत लोग बीमार हैं तो 200 साल पहले मुश्किल से 8 या 10 प्रतिशत लोग ही बीमार थे।
अब वो 8 से 10 प्रतिशत लोगों की चिकित्सा के लिए अंग्रेज़ों ने एलोपैथी व्यवस्था यहाँ शुरू की थी, जो शायद पर्याप्त रही होगी, क्योंकि बीमारों की संख्या बहुत कम थी। आज बीमारों की संख्या हमारी कुल संख्या की 70 से 80 प्रतिशत हो गई है और ये चिकित्सा लगभग फेल हो गई है। पिछले 60 वर्षों में आज़ादी के बाद आप सब जानते हैं, सरकार भी मानती है इस बात को कि जितना विकास हुआ है एलोपैथी चिकित्सा का, जितने डॉक्टर बढ़े हैं, जितनी दवाएँ बढ़ी हैं, जितने हॉस्पिटल्स बढ़े हैं, जितनी सुविधाएँ बढ़ी हैं, उतनी बीमारियाँ कई गुना गति से बढ़ गई। अब न हॉस्पिटल पर्याप्त हैं, न डॉक्टर पर्याप्त हैं। आप अक्सर आए दिन अखबारों में समाचार पढ़ते होंगे, टीवी पर देखते होंगे कि लोगों को बिना इलाज के मर जाना पड़ता है, बिना दवा के मर जाना पड़ता है, हॉस्पिटल के बाहर बेचारे पड़े रहते हैं और डॉक्टर कहते हैं कि उनके ऊपर काम का इतना बोझा है कि वो सभी पेशेंट को अटेंड नहीं कर सकते। ये दोनों तरफ़ की बातें समझने के बाद मुझे वैद्य हार्डीकर जी की बात समझ में आई कि सब लोग अपनी चिकित्सा करने लगे हैं तो रास्ता खुलता है सभी के स्वस्थ होने का। तो मैंने एक दिन हार्डीकर जी को पूछा कि क्या यह संभव है कि हर आदमी अपनी चिकित्सा खुद कर ले, तो डॉक्टर की क्या ज़रूरत है? तो उन्होंने कहा है कि डॉक्टर क्या करता है, डॉक्टर क्या करता है, आपसे कुछ बातें पूछेगा, आपको भूख लगती है कि नहीं, प्यास लगती है कि नहीं, नींद आती है कि नहीं, खाना अच्छा लग रहा है कि नहीं, वगैरह वगैरह, और ये सब आप उसको बताएँगे। ये सब बताने के बाद वो अपना कंक्लूजन आपको बताएगा कि आपको फलाना रोग हुआ है या आपको ऐसी तकलीफ हुई है। मतलब क्या है, डॉक्टर ने जो कुछ बताया आपके कहने पर, वो कोई भगवान तो नहीं है। ऐसा डॉक्टर तो कहीं नहीं है कि जो आप कुछ भी ना कहो और बता दे कि आपको ऐसा है। शायद ढाई तीन सौ साल पहले रहे होंगे ऐसे कुछ चिकित्सक जो नाड़ी देखते ही बात करते थे कि आपने दस दिन पहले ये खाया। हार्डीकर जी ने मुझे बताया कि ऐसे वैद्य रहे हैं इस देश में जो एक मिनट आपकी नाड़ी पकड़ लें तो बता देंगे कि कल क्या खाया, दो दिन पहले क्या खाया, चार दिन पहले क्या खाया, दस दिन पहले क्या खाया। अब ऐसे लोगों की कमी बहुत है इस देश में, संख्या भी कम है। तो हार्डीकर जी ने मुझे कहा कि आप जो बताते हैं डॉक्टर उस पर से अपना तय करता है, लेकिन उसमें भी वो पक्का नहीं होता। एलोपैथी चिकित्सा में तो सिद्धांत ही है trial and error, trial and error, trial and error, माने कोशिश करो और गलतियाँ करो, कोशिश करो और गलतियाँ करो, कोशिश करो, माने तीर चलाओ, लगे तो ठीक नहीं तो तुक्का। ये बात हार्डीकर जी के मुँह से सुनी तो मुझे लगा कि वो आयुर्वेद चिकित्सक हैं, शायद इसलिए ऐसा बोलते होंगे। फिर मैंने ये बात कंफर्म करने के लिए एलोपैथी के कई बड़े डॉक्टरों से बात की, बहुत बड़े बड़े डॉक्टरों से बात की, दिल्ली में, मुंबई में। वो कहते हैं कि देखो बात तो सही है, लेकिन हम इसको जाहिर में नहीं कह सकते।
माने आप जैसे लोगों के सामने नहीं कह सकते कि हम सब ट्रायल एंड एरर पे काम करते हैं। हम सब तीर चलाते हैं, लग जाए तो ठीक है, नहीं तो तुक्का है। माने आपका जो इलाज किया जाता है, वो एक कुछ एजम्पशंस के आधार पर है, कंफर्म कुछ भी नहीं है उसमें। काम कर गया तो ठीक है, नहीं तो आप तो मर ही जाएँगे, डॉक्टर कहेगा मैंने तो बहुत कोशिश की, अब मैं क्या कर सकता हूँ? और आप चुपचाप अपने पेशेंट की डेड बॉडी लेके वहाँ से चले आएँगे। मैं आपको एक बहुत गंभीर बात कहना चाहता हूँ। हिंदुस्तान के एलोपैथी चिकित्सा के शीर्षस्थ डॉक्टर जो इस देश में हैं, उनकी एक संस्था है। वो संस्था की एक कॉन्फ्रेंस में मैं चला गया था गलती से। एक डॉक्टर मुझे पकड़ के ले गया था। मेरा जाने का तो कोई अधिकार नहीं था, लेकिन डॉक्टर ले गया था। वो कहता था कि तुम सुनना बस बैठ के, हम बात क्या करते हैं, कुछ बोलना नहीं, कुछ कहना नहीं, रिएक्ट नहीं करना, बस सुनना, हम देखो क्या बातें करते हैं। तो उस कॉन्फ्रेंस में तीन दिन में बैठा रहा दिल्ली में। जो बातें होती हैं वो आपको सुना दी जाएँ तो आप किसी भी एलोपैथी चिकित्सक के पास नहीं जाएँगे। वो बिल्कुल इस तरह से बातें करते हैं जैसे कोई कसाई बकरे को काटने से पहले बात करता है। ऐसी स्थिति इस देश में आ गई है। फिर तीन दिन सुनने के बाद मैं परेशान हो गया तो मैंने वो डॉक्टर से कहा, मैं जाना चाहता हूँ। उसने कहा, अब तुम समझ गए हम लोग क्या हैं। तो मैंने कहा, ये आपने मुझे समझाया क्यों? तो उन्होंने कहा, तुम एक काम कर सकते हो जो हम नहीं कर सकते कि ये बातें दूसरों को समझा दो। ऐसी स्थिति है। उसमें जो सबसे गंभीर बात हुई थी वो मैं आपको एक वाक्य में कहना चाहता हूँ। वो ये कहते थे सभी डॉक्टर एक दूसरे से सहमत होते हुए कि 250 वर्षों में एलोपैथी चिकित्सा ने एक ही काम किया है, दर्द से लड़ने का, बस इसके अलावा कुछ नहीं। 250 वर्षों में एलोपैथी चिकित्सा ने एक ही रिसर्च किया है, एक ही काम किया है, एक ही शोध किया है, वो दर्द से लड़ने का, इसके आगे कुछ नहीं है। और ये बात मैं बहुत घंटों घंटों सोचता रहा, तब जाकर मुझे मन में प्रेरणा हुई कि मुझे तो भारत के लोगों को कुछ और बताने की जरूरत है। तब मैंने हार्डीकर जी को पूछा कि अब मेरे समझ में आया, आप बताइए क्या करना चाहिए। तो उनका देखो, आयुर्वेद एक ऐसी चिकित्सा पद्धति है जिसमें महान महान लोगों ने, चरक ऋषि, सुश्रुत ऋषि, वाग्भट ऋषि, निघंटु ऋषि, पाराशर ऋषि, ये सब महान महान लोगों ने एक बात कॉमन कही है, और वो ये कही है कि जो व्यक्ति मरीज होता है वो सबसे अच्छा डॉक्टर हो सकता है।
इसको आप गंभीरता से मनन करते रहिए। ये बात चरक ने भी कही है, सुश्रुत ने भी कही है, बागभट्ट ने कही है, निघंटू ने कही है, पाराशर ने कही है कि जो रोगी होता है, वो सबसे अच्छा डॉक्टर हो सकता है, क्योंकि उसको अपने दुख और तकलीफ़ का जितनी गहराई से महसूस हो सकता है, वो किसी भी डॉक्टर को नहीं होता। जो अपने दुख तकलीफ़ को गहराई से महसूस कर सकता है, वो चिकित्सा भी कर सकता है। बस उसको कुछ ज्ञान की ज़रूरत है। और कुछ ज्ञान, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ज्ञान अगर उसके जीवन में है तो वो कहते हैं कि वो हर तरह की बीमारी से लड़ सकता है और दूसरों को मदद कर सकता है। उनके इस वाक्य से मुझे बहुत प्रेरणा हुई कि जो रोगी है, वो सबसे अच्छा चिकित्सक हो सकता है। और आयुर्वेद के जितने बड़े पंडित हैं, वो भी मानते हैं इस बात को। वो ये कहते हैं कि आयुर्वेद का पिचासी प्रतिशत हिस्सा, ये बात मैं आप सबको बहुत विनम्रतापूर्वक लेकिन गंभीरता से कह रहा हूँ, इसको आप कभी भूलिएगा मत। आपके जीवन के स्वास्थ्य और चिकित्सा का पिचासी प्रतिशत हिस्सा इतना सरल और आसान है कि आप स्वयं उसे कर सकते हैं। मात्र पंद्रह प्रतिशत हिस्सा ऐसा है जिसमें आपको किसी विशेषज्ञ की मदद की ज़रूरत पड़ सकती है। मात्र पंद्रह प्रतिशत। अगर परसेंटेज में बात किया जाए तो आप जानते हैं तैतीस प्रतिशत पर आदमी पास हो जाता है और उसके ऊपर सेकंड डिवीज़न, थर्ड डिवीज़न और सिक्सटी पे तो फ़र्स्ट डिवीज़न होती है, सेवेंटी फाइव परसेंट पे तो डिस्टिंक्शन आ जाती है। मैं एट्टी फाइव परसेंट की बात कर रहा हूँ। 85 प्रतिशत, पिचासी प्रतिशत चिकित्सा और स्वास्थ्य का हिस्सा ऐसा है जो आप स्वयं अपने जीवन में कर सकते हैं बिना किसी विशेषज्ञ की मदद के। बस 15 प्रतिशत हिस्सा है जिसमें किसी विशेषज्ञ की ज़रूरत है। और आपको मैं एक आगे की बात कहता हूँ कि ये जो 15 प्रतिशत हिस्सा है आपकी ज़िंदगी का जिसमें आपको विशेषज्ञ की ज़रूरत पड़ती है, ये हिस्से में सबसे कम बीमारियाँ हैं। सबसे कम बीमारियाँ। माने जहाँ आपको विशेषज्ञ की आवश्यकता पड़े आपके जीवन में, वो बीमारियों की संख्या सबसे कम है। और जहाँ विशेषज्ञ की ज़रूरत नहीं है आपको अपने जीवन में, वो बीमारियाँ सबसे ज़्यादा है। इसका माने कि हम पिचासी प्रतिशत तो डॉक्टर हो ही सकते हैं। कंक्लूजन इस बात का यह है। अब आप अगर पिचासी प्रतिशत से और बेहतर डॉक्टर होना चाहते हैं तो बागवट ऋषि कहते हैं कि अपने शरीर को थोड़ा जान लीजिए बस। और वो दूसरी महत्व की बात कहते हैं कि अपने भोजन को पहचान लीजिए। शरीर को जान लीजिए, भोजन को पहचान लीजिए तो वो कहते हैं आप हंड्रेड परसेंट डॉक्टर हो सकते हैं। शरीर को जान लीजिए मतलब थोड़ा फिजियोलॉजी, थोड़ा एनाटॉमी आज की भाषा में मैं कहूँ, थोड़ा शरीर विज्ञान आपको मालूम हो। और ये बहुत आसान है आजकल, कोई मुश्किल काम नहीं है। भारत सरकार ने विभिन्न तरह की छोटी छोटी पुस्तकें छपा रखी हैं, जो बच्चों को पढ़ाई जाती हैं। एनसीईआरटी के सिलेबस में अब तो ये आ गया है, वो किताबें बाज़ार में उपलब्ध हैं, आप खरीद लाइए और आपको थोड़ा फिजियोलॉजी तो समझ में आ ही जाएगा, थोड़ा बहुत एनाटॉमी समझ में आ जाएगा, शरीर के क्या क्या अंग हैं, अंगों के क्या क्या उपांग हैं, हृदय है तो कहाँ है, लीवर है तो कहाँ है, किडनी है तो कहाँ है, लीवर का किडनी से क्या संबंध है, किडनी का हृदय से क्या संबंध है, आपस के उनके इंटर रिलेशनशिप है। अब तो एक चार्ट आता है कैलेंडर जैसा, मेरी आपको विनती है कि खरीद के एक टांग लीजिए अपने घर में, आपको भी मदद करेगा, आपके बच्चों को भी मदद करेगा। तो ये हिस्सा बहुत आसान है, मुश्किल नहीं है। बस इसमें जो मुश्किल हिस्सा है वो ये कि शरीर के अंगों के और उपांगों के जो नाम हैं वो जो भाषा में दिए गए हैं वो आपको थोड़ा कम समझती है, तो आप आयुर्वेद वाला ले लीजिए, वो आसानी से समझ में आएगा, उनके आपस के संबंध वगैरह वगैरह। मैं इस विषय पर ज्यादा नहीं जाना चाहता क्योंकि ये उपलब्ध है आपके सामने और इसमें ज्यादा बात करूँगा तो समय खर्च होगा। आपको सिर्फ संकेत कर रहा हूँ कि आज आप चाहें तो आज, नहीं तो एक दो दिन में कुछ ऐसी पुस्तकें फिजियोलॉजी एनाटॉमी की खरीद लें, नहीं तो एक कैलेंडर चार्ट आता है वो ले लें, दो तीन कैलेंडर के चार्ट आते हैं वो ले लें। अभी सरकार ने एक बारह कैलेंडर का चार्ट निकाला है, बहुत ही सरल भाषा में है, बहुत आसान है, उसको घर में टांग कर पलटते रहें, देखते रहें। ज्यादा से ज्यादा आठ दस दिन आप देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा लीवर क्या है, हृदय क्या है, किडनी क्या है, आपस के इनके फंक्शंस क्या है। ये बात वाग्भट जी कहते हैं कि थोड़ा शरीर को जान लो और भोजन को पहचान लो। अब उसमें आगे उन्होंने एक सूत्र लिखा है संस्कृत में कि शरीर को जानना अगर है तो ठीक है, इसको जरा और समझिएगा, शरीर को जानना है तो ठीक है, लेकिन भोजन को पहचानना सबसे ज्यादा जरूरी। माने उनका कहना यह है कि शरीर को जान लें तो ठीक है, नहीं जाने तो भी भोजन को तो पहचान लें। और वाग्भट जी ने पूरी विनम्रता से, पूरी गंभीरता से एक बात लिखी है कि जिसने भोजन को पहचान लिया उसको जिंदगी में कभी भी किसी चिकित्सक की जरूरत तो नहीं पड़ेगी। अब भोजन को पहचान लिया माने रसोई घर को पहचान लिया, सीधी सी बात है। और वाग्भट जी कहते हैं कि जीवन की सबसे बड़ी खोज अगर कोई है तो वो रसोई घर है।
और वो कहते हैं कि सबसे बड़ा विज्ञान अगर कोई है तो ये रसोई घर का विज्ञान है, जिसको भोजन विज्ञान कहें या पाकशास्त्र कला कहें, जो भी बात आप कहना चाहें। वो ये कहते हैं कि इससे बड़ी खोज पूरी दुनिया में हुई नहीं और अगले हज़ारों साल होगी नहीं। इतनी गहरी बात वो कहकर चले गए यहाँ से। वो कहते हैं कि पिछले हज़ारों साल में हुई नहीं, भोजन से ज़्यादा रिसर्च, और अगले हज़ारों साल में होगी नहीं। और मैं अपने अनुभव से और आप खुद अपने अनुभव से ये बात कह सकते हैं कि दुनिया में भोजन और रसोई पर सबसे ज़्यादा रिसर्च अगर कहीं हुई तो भारत में हुई, और अगले हज़ारों साल भी होगी तो भारत में ही होगी। क्यों? दूसरे देशों में भोजन ही नहीं है, रिसर्च क्या करेंगे? हो भोजन तब तो रिसर्च करें। आप में से बहुत सारे लोग यूरोप गए होंगे, अमेरिका गए होंगे, आप देखिए भोजन क्या है उनके पास, ले दे के एक पाव रोटी और डबल रोटी। अब वो आलू से खा लो या प्याज से खा लो, प्याज से खा लो कि आलू से खा लो, उसको बीच में काट के प्याज भर लो या प्याज बगल में रख के खा लो, उसको पिज्जा कह दो, बर्गर कह दो, हॉट डॉग कह दो, कोल्ड डॉग कह दो, वो प्रिपरेशन तो एक ही है ना। और वो प्रिपरेशन है मैदे का, मैदे को सड़ाकर बनाया हुआ। इसके अलावा उनके पास कुछ है नहीं जिसको फ़ूड स्टफ़ कहा जाए, माने सॉलिड भोजन, मुख्य भोजन कहा जाए, वो उनके पास एक ही है, पाव रोटी, डबल रोटी। उसको वो मछली से भी खा सकते हैं, गाय के मांस से भी खा सकते हैं, बकरे के मांस से भी खा सकते हैं, या वगैरह वगैरह कहीं से कुछ भीख में मिल गया, दाल चावल वगैरह तो उसके साथ खा सकते हैं, वो सब भीख में मिला हुआ है, उनके यहाँ कुछ होता होता है नहीं। मैं आपको एक छोटी सी जानकारी देना चाहता हूँ। एक बार एक विदेशी व्यक्ति से मेरा झगड़ा हो गया, एक जर्मनी का व्यक्ति था, उससे झगड़ा हो गया। झगड़ा कुछ इस बात का था कि भारत महान है कि जर्मनी महान है। ये जर्मनी के लोगों को आप जानते हैं, थोड़ा शॉविनिज्म बहुत है, खराब शब्द है शॉविनिज्म, लेकिन मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। वो कहते हैं हम श्रेष्ठ हैं, दुनिया में हमसे बड़ा कोई नहीं, हम सर्वश्रेष्ठ हैं, वगैरह वगैरह। हिटलर भी यही कहता था। तो उसकी महानता की हवा निकालने के लिए मैंने उससे कुछ सवाल कर लिए, तो परेशान हो गया, लेकिन जर्मनी की असलियत सामने आ गई। मैंने उसको पूछा तुम्हारे देश में क्या होता है? गन्ना होता है, गन्ना, शुगर केन? तो उसने कहा नहीं होता। आम होता है, आम नहीं होता। केला होता है, नहीं होता। चीकू होता है, नहीं होता। संतरा होता है, नहीं होता। मौसमी होती है, नहीं होती। वह बहुत परेशान हो गया तो कहने लगा देखिए मिस्टर राजीव दीक्षित, कोई भी मीठी चीज मेरे देश में नहीं होती। अब बात आगे करिए।
कोई भी मीठी चीज़ मेरे देश में नहीं होती। एक वाक्य में उसने खत्म कर दिया। फिर मैंने कहा अच्छा चलो, मीठी चीज़ नहीं, कड़वी चीज़ पूछते हैं। मेथी होती है मेथी? मेथी तो मीठी नहीं है। तो मेथी होती है? उसने कहा, नहीं होती। पालक होता है? नहीं होता। चुकंदर होता है? नहीं होता। फिर थोड़ी देर में परेशान हो गया। कहने लगा, हरे पत्ते की कोई चीज़ मेरे देश में नहीं होती। तो मैंने कहा, फिर होता क्या है? तो उसने कहा, दो ही चीज़ें हैं, एक तो आलू होता है और एक प्याज होती है। तो आलू को प्याज में मिला के खा लो या प्याज को आलू में मिला के खा लो, और कुछ नहीं होता। फिर मैंने उसको गिनाना शुरू किया कि देखो भारत में क्या क्या होता है, मीठी चीज़ों में क्या क्या होता है, खट्टी चीज़ों में क्या क्या होता है, तीखी चीज़ों में क्या क्या होता है, कसैली या कड़वी चीज़ें क्या क्या हैं। छह रस है ना, षड रस की बात कही जाती है। छह रस में मैंने गिनाना शुरू किया तो वो कहता है कि यार इसमें तो एक एनसाइक्लोपीडिया लिख जाएगा। मैंने कहा यस, भारत में इतना ही होता है। और मैंने उसको जब ये कहा कि ये हर गाँव में होता है, तब तो वो बहुत परेशान हो गया। मैंने कहा हर गाँव में होता है, सात लाख बत्तीस हज़ार गाँव है, हर गाँव में ये सब होता है। माने किसी गाँव को दूसरे पर निर्भर रहने की ज़रूरत नहीं है, नमक को छोड़कर। तब उसने कहा कि सच में इंडिया इज़ ग्रेट. ये ग्रेटनेस है अपने देश की। हमको अगर ये समझ में आती है तो वाग्भट जी की बातें हमको बहुत अच्छे से समझ में आएँगी। मैं वाग्भट जी के बारे में एक दो जानकारी और देकर विषय पर आना चाहता हूँ, ये भूमिका के रूप में कह रहा हूँ। वाग्भट जी भारत देश के उन महान ऋषियों में गिने जाते हैं जिन्होंने चरक से भी ज़्यादा काम किया। ये बात को बहुत ध्यान से आप सुनिएगा, लेकिन मैं विनम्रतापूर्वक कह रहा हूँ। अब तक हमने बार बार चरक का नाम सुना है, चरक चरक चरक। वाग्भट जी चरक के शिष्य थे और चरक ने जितने साल काम किया उससे डेढ़ गुना ज़्यादा काम वाग्भट जी का है। चरक जी के जाने के बाद चरक ने जो सूत्र लिखे हैं, जो उनकी खोज है, रिसर्च है, चरक संहिता जो पूरा का पूरा शास्त्र है, उसके एक एक सूत्र को प्रमाणित करने का काम वाग्भट जी ने किया। प्रमाणित करने का मतलब ऑब्जर्वेशन करना, फिर जैसा रिज़ल्ट है वैसा ही प्राप्त करना। जैसे चरक ऋषि ने कहा ये खाने से ये होता है, मान लो उन्होंने एक स्टेटमेंट कर दिया कि ये वस्तु खाने से ये होता है, वाग्भट जी ने उसको प्रमाणित करने में 25 साल लगा दिए, 20 साल लगा दिए, 30 साल लगा दिए, और जब तक देख नहीं लिया तब तक उसको लोगों को कहने लायक नहीं माना। हमारे आयुर्वेद चिकित्सा शास्त्र के जो विशेषज्ञ हैं वो ये मानते हैं कि चरक जो थे महापंडित थे, बहुत ऊँचे स्थान के व्यक्ति थे, लेकिन वाग्भट जी थे वो साधारण आदमियों के चिकित्सक थे। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि चरक ने जो बातें बहुत गहराई से और गूढ़ शब्दों में कही हैं, वाग्भट जी ने उनको बहुत सरल करके साधारण लोगों की समझ में आए वैसा प्रस्तुतिकरण कर दिया है।
बागवट जी की ये दो पुस्तकें अष्टांग हृदयम और अष्टांग संग्रहम पढ़ने के बाद मुझे लगा कि मैंने चरक को पढ़ लिया, सुश्रुत को पढ़ लिया, निघंटू को पढ़ लिया, सबको पढ़ लिया, क्योंकि उन्होंने सबका निचोड़ डाल दिया उसमें। और वो ये कहते हैं कि अब मैंने जो तैयार कर दिया है अष्टांग हृदयम या अष्टांग संग्रहम, ये आम आदमी के लिए है, वो चाहे तो इसका पालन करे और अपने जीवन में मेरी तरह से सुखी और निरोगी रहे। बागवट जी 135 वर्ष तक ज़िंदा रहे और उनके शिष्य बताते हैं कि उन्होंने इच्छा मृत्यु को धारण किया। माने उनकी इच्छा हो गई थी कि अब बहुत दिन ज़िंदा रहने से कोई फ़ायदा नहीं है, तो मृत्यु को वर्ण किया। ऐसे पंडित आदमी इतनी कमांड अपने शरीर पर। और वो ये कहते हैं जब मृत्यु को जा रहे थे तो उनके शिष्य कह रहे थे कि परेशान हम हो जाएँगे, आप चले जाएँ, उनका कोई परेशानी नहीं है, ये शरीर छोड़ूँगा दूसरा धारण करूँगा, जैसे तुम शर्ट बदलते हो मैं बदल लूँगा, लेकिन अब मुझे जाना चाहिए, इस शरीर का सीमा हो गया है। ऐसे व्यक्ति जिन्होंने मृत्यु को धारण किया अपनी इच्छा से, उन्होंने जो कुछ अपने जीवन में किया है वो दो ही पुस्तकों में सारा समाहित है, तीसरी कोई पुस्तक उन्होंने लिखी नहीं। और वही दोनों पुस्तकों में कुल मिलाकर सात हज़ार सूत्र हैं। सात हज़ार। दो पुस्तकों में कुल मिलाकर सात हज़ार सूत्र हैं। सभी सूत्र संस्कृत में हैं, ये तो आप जानते ही हैं, क्योंकि उस जमाने में हिंदी थी नहीं, तमिल थी नहीं, तेलुगु थी नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा संस्कृत ही थी या प्राकृत थी। तो संस्कृत में उन्होंने सब कुछ लिखकर छोड़ दिया। वही सूत्र मैं पिछले कई वर्षों से पढ़ता रहा, चार पाँच वर्षों से तो बहुत ज़्यादा पढ़ रहा हूँ, जब से मुझे मन में ये बात आई पढ़ता रहा। और हमारा जो अभियान है जो पूरे देश में हम चलाते हैं स्वदेशी के लिए, उससे ये बहुत गहराई से जुड़ा है। क्योंकि हमारे अभियान में अब तक हम ये बात करते थे ना कि घर में पेप्सी कोला कोका कोला मत लाओ क्योंकि विदेशी पेय है। फिर मैं ये भी कहता था ये पीने लायक नहीं है, टॉयलेट क्लीनर है। बहुत साल पहले मैं बोल के गया था Chennai में। अब सरकार ने भी मान लिया है कि टॉयलेट क्लीनर है और वैज्ञानिकों ने सिद्ध कर दिया है कि टॉयलेट क्लीनर है। तो ये बातें हम स्वदेशी अभियान में जोड़कर चलते थे। जब मुझे पता चला कि इसी स्वदेशी अभियान का एक बड़ा हिस्सा है, पेप्सी कोका कोला भारत से धन लूटकर अमेरिका ले जा रहा है, ऐसे एलोपैथी चिकित्सा की दवाएँ बनाकर कंपनियाँ उससे भी ज्यादा लूट कर ले जा रही। एक अमेरिकन कंपनी है, उसका नाम है प्रॉक्टर एंड गैम्बल। उसकी बैलेंस शीट मैंने देखी तो उनका मुनाफे का प्रतिशत बीस हजार है, माने ट्वेंटी थाउजेंड परसेंट प्रॉफिट कमा रहे हैं वो भारत में।
पेप्सी कोका कोला तो हज़ार प्रतिशत पे काम कर रहे हैं, प्रॉक्टर एंड गैम्बल बीस हज़ार प्रतिशत पे काम कर रहा है। एक अमेरिकन कंपनी है एली लिली, उनका प्रॉफिट परसेंटेज थर्टी फाइव थाउज़ेंड है, पैंतीस हज़ार प्रतिशत मुनाफा कमा रहे हैं वो भारत में। तो ध्यान में आया कि विदेशी कंपनियाँ पेप्सी कोका कोला बेचकर जितना धन कमा रही हैं, उससे कई गुना ज़्यादा एलोपैथी की दवाएँ बेचकर कमा रही हैं। और उस धन को कमाने में भारत के चिकित्सक उनकी थोड़ी मदद कर रहे हैं, क्योंकि वो उन्हीं दवाओं का प्रिस्क्रिप्शन लिख रहे हैं जो ये कंपनियाँ बेच रही हैं। मैंने बहुत सारे चिकित्सकों से यह पूछने का लगातार प्रयास किया है कि आप इसी कंपनी की दवाएँ क्यों लिखते हैं। मान लो एक चिकित्सक है, बहुत पैसे वाला है, प्रॉक्टर एंड गैम्बल की ही दवाएँ लिखता है। बंबई में मैंने ये ज़्यादा काम किया। और एक है वो एली लिली की ही लिखता है, एक है सेंडोज की ही लिखता है, एक सीबा गायगी की ही लिखता है। तो पता चला कि उनका कमीशन फिक्स है। ये खराब शब्द बोलने के लिए आप मुझे माफ़ करेंगे, डॉक्टरों का कंपनियों से कमीशन फिक्स है। माने कमीशन जो कंपनी ज़्यादा देगी वो उसका प्रिस्क्रिप्शन लिखेंगे। इसका मतलब यह है कि उनको आपकी चिकित्सा से कोई लेना देना नहीं है, उनको अपने कमीशन की चिंता है। और वो कमीशन खाकर ऐसी दवाएँ भी लिखेंगे आपको जो ज़रूरत नहीं है, गैर ज़रूरी है। अक्सर आपने देखा है कि एक साथ कोई डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन है, अठारह बीस गोलियाँ लिखी हुई हैं, चार सुबह, चार दोपहर, चार शाम, चार रात, गोलियाँ ऐसे खिलाते हैं जैसे सब्ज़ियाँ खाएँ हम। और वो तो कहते हैं कि सब्ज़ी वब्जी खाओ ही मत, गोलियाँ ही खाते रहो। हाँ विटामिन बी के लिए भी गोली खा लो, विटामिन सी के लिए भी गोली खा लो, विटामिन ए के लिए भी गोली खा लो, और गोली से भी ज़्यादा इंजेक्शन लगवा लो, और अब तो उन्होंने पता नहीं क्या क्या सब बना दिया। माने जो प्रकृति हमें दे रही है, उसके चक्कर में न फंस के ये गोलियों के चक्कर में फंसो, ताकि कंपनी का माल बिके, ताकि उनका भी कमीशन बढ़े। ये पूरे देश में चल रहा है, कहीं ज़्यादा, कहीं कम। मैं आपको विनम्रतापूर्वक ये कहने आया कि जिस चिकित्सक को भगवान मानकर आप उसके पास जाते हैं पैसे भी देते हैं, फ़ीस भी देते हैं, लेकिन वो दवा आपको देता है कमीशन के आधार पर कि ज़्यादा कमीशन है तो ये दवा लिखनी है, नहीं तो नहीं लिखनी। और भारत की सरकार बिल्कुल भी फेल हो चुकी है इस कमीशन खोरी को रोकने में। और मेडिकल काउंसिल ऑफ़ इंडिया के पास ऐसा कोई कार्यक्रम नहीं है कि डॉक्टरों की कमीशन खोरी पर वो कंट्रोल कर सके। जो शपथ लेकर डॉक्टर निकल रहे हैं, उसके ठीक उल्टे काम वो अपने जीवन में कर रहे हैं। एक शपथ उनको दिलाई जाती है, वो शपथ लेकर निकलते हैं, उसमें बड़ी बड़ी बातें हैं, लेकिन जीवन ठीक उसका उल्टा है।
तो ये सब बातों को ध्यान में रखकर मुझे ऐसा लगा कि वाग्भट जी की बात जो वो कहते हैं कि पिचासी प्रतिशत जो जीवन की चिकित्सा है, वो हर व्यक्ति स्वयं कर सकता है। पंद्रह प्रतिशत के हिस्से में विशेषज्ञ की ज़रूरत है। तो मुझे लगा कि जो पिचासी प्रतिशत है, वो तो जानो। और वो जानने के लिए पाँच छह साल जो काम किया मैंने, उसमें से कुछ सूत्र मैंने निकाले। भागवत जी के सात हज़ार सूत्र हैं। सभी सूत्रों पे बात करूँ तो कम से कम तो महीना, सवा महीना लगता है। वो भी रोज तीन घंटे बात करूँ तो। तो मैंने कहा और सोचा कि इतना समय किसी के पास भी नहीं है और शायद मेरे पास भी नहीं है। तो इनमें से कुछ सूत्र हैं जो बहुत ज़रूरी लगते हैं, वो निकालो। तो भारत में जैसे मैंने हार्डिकर जी का नाम लिया, उनकी मैंने मदद ली इसमें। और हार्डिकर जी के बराबर के कई ऐसे वैद्य हैं, उनकी मदद मैंने ली। और मैंने कहा कि आप मुझे बताओ, ये सूत्र ये सूत्र ये सूत्र ये सूत्र बहुत ही ज़रूरी है, बिना इसके आदमी का जीवन ही नहीं चलेगा, ये पहले मुझे बता दो। तो उन्होंने बताना शुरू किया तो वो सात हज़ार से घट के तीन हज़ार तक आए। फिर मैंने कहा, ये तीन हज़ार में मुझे बताओ। तो तीन हज़ार से एक हज़ार पर आए, फिर पाँच सौ पर आए, फिर पाँच सौ से पचास पर आ गए। और वो पचास के बाद भी उन्होंने कहा, अगर तुम ये पचास भी नहीं बता सकते तो ये पंद्रह तो ज़रूर बता दो। तो मैं तो आपको पचास तो कम से कम बताने ही वाला हूँ, क्योंकि अगले पाँच छह दिन मेरे पास समय है। लेकिन उन पचासों में जो पंद्रह हैं, वो सबसे महत्वपूर्ण है। भागवत जी खुद मानते हैं और उनके नीचे के जितने भी विशेषज्ञ हुए हैं पिछले हज़ारों सालों में, वो भी मानते हैं कि ये सबसे महत्वपूर्ण सूत्र है। उसमें से पहला सूत्र मैं बात शुरू करता हूँ। आपके पास अगर कागज़ पेन हो तो ज़रूर निकाल लीजिए। नोटबुक है तो बहुत अच्छा होगा, डायरी है तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि पता नहीं दोबारा कब कौन व्यक्ति इस विषय पर आपसे बात करने आएगा। और अगर नहीं है कागज़, पेन, कॉपी तो भी चिंता मत करिए, क्योंकि मैंने पिछले कुछ वर्षों में काम करते करते ये सूत्रों को किताब में भी लिख डाला है। मैंने किताब बना दी है। बागवट संहिता जो है, माने बागवट जी की अष्टांग हृदयम और अष्टांग संग्रह इनके सूत्रों को कलेक्ट करके, सेलेक्ट करके तीन भाग में एक पुस्तक बनाई है, part one, part two, part three, Ashtanga Hridayam, भाग एक, भाग दो, भाग तीन। मूल लेखक बागभट्ट जी हैं, मैंने सिर्फ़ सिलेक्शन किया है और सिलेक्शन के साथ आज के हिसाब से उसको थोड़ा विश्लेषित किया है। जैसे मैं एक उदाहरण दूँ तो आपको मेरी बात समझ में आए। बागवट जी ने एक सूत्र लिखा, अब मैं संस्कृत में बात नहीं करूँगा क्योंकि समय बढ़ जाएगा। एक सूत्र उन्होंने लिखा कि भोजन को बनाते समय, इसको माताएँ बहनें सब बहुत ध्यान से सुने, पुरुष भी सुने तो अच्छा है। भोजन को बनाते समय पवन का स्पर्श और सूर्य का प्रकाश अगर नहीं मिला किसको? भोजन को। जिस भोजन को आप बना रहे हैं या पका रहे हैं, उसको पकाते समय पवन का स्पर्श और सूर्य का प्रकाश नहीं मिला, वो भोजन कभी नहीं करना।
क्यों? तो वो आगे लिखते हैं, ये भोजन नहीं, विष है। और फिर आगे लिखते हैं कि दुनिया में दो तरह के विष हैं। एक ऐसे विष होते हैं जो तत्काल असर करते हैं और एक ऐसे विष होते हैं जो धीरे धीरे असर करते हैं। तत्काल असर वाले विष, आप जानते हैं, जीभ पर एक ड्रॉप डालो, मर जाओ, ऐसे बहुत विष हैं। और धीरे धीरे असर करने वाले विष, माने दो साल में, पाँच साल में, दस साल में, पंद्रह साल में, बीस साल में असर करेंगे और आपको मरने की स्थिति में पहुँचा देंगे। तो सूत्र उनका इतना है कि जिस भोजन को बनाते समय पवन का स्पर्श और सूर्य का प्रकाश ना मिले, वो भोजन को कदापि ना करें, क्योंकि वो विष है। अब ये तो सूत्र है, पहले संस्कृत है, मैंने वो हटा दिया, संस्कृत नहीं कहा, सीधे हिंदी में कहा। अब इस हिंदी का विश्लेषण करें हम, कहना क्या चाहते हैं वो, और आज के हिसाब से विश्लेषण करें, सन 2007 के हिसाब से विश्लेषण करें। अब तक मैंने जो बोला वो वाग्भट्ट जी का हिस्सा था, अब जो वो बोल रहा हूँ वो मेरा हिस्सा है। वाग्भट्ट जी कह रहे हैं कि प्रेशर कुकर का भोजन ना करें, क्योंकि प्रेशर कुकर एक ऐसी तकनीक है जिसमें भोजन बनाते समय ना तो सूर्य का प्रकाश जा सकता है, ना पवन का स्पर्श उसको मिलेगा। प्रेशर कुकर से जो भी है वो हवा बाहर तो आ सकती है, बाहर की हवा अंदर जाने की उसमें कोई डिवाइस नहीं है, कोई रास्ता नहीं। सूर्य का प्रकाश उसमें अंदर जाए ऐसी कोई टेक्नोलॉजी उसमें डेवलप नहीं हुई है। तो वाग्भट्ट जी ने साढ़े तीन हज़ार साल पहले कहा, शायद उनको ये अंतर चेतना में आ गया होगा कि ये कभी ना कभी आदमी प्रेशर कुकर बना ही लेगा। ये मैंने मजाक में कहा, लेकिन आज के हिसाब से आपको समझ में आए इसके लिए। तो वो ये कहते हैं कि प्रेशर कुकर का भोजन ना करें, माने हमारे घर में एक प्रेशर कुकर है जिस पर वाग्भट्ट जी का सिद्धांत लागू नहीं होता। माने सिद्धांत ऐसे लागू नहीं होता कि हम उसका खाना खाएँ, ना खाएँ, वो विष है। फिर मैंने वैज्ञानिकों से बात की कि ये प्रेशर कुकर का भोजन विष है, ऐसा वाग्भट्ट जी कहते हैं, आपका क्या कहना है? तो हमारे देश में सीडीआरआई नाम की एक बड़ी लेबोरेटरी है, सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट। वहाँ के दो साइंटिस्टों ने कहा कि यार काम तो हमने करके देखा है, बात सही है वाग्भट्ट जी। मैं कहता हूँ ये टीवी पे बोलो, तो उन्होंने कहा ये प्रेशर कुकर कंपनियाँ गर्दन काट देंगी हमारी, टीवी पे नहीं बोल सकते हम, तुम चाहो तो बोलो। मैंने कहा आपकी रिसर्च क्या कहती है? वो ये कहते हैं कि ये जो प्रेशर कुकर है ज़्यादा से ज़्यादा या 99% एल्यूमिनियम के बने हुए हैं। एल्यूमिनियम आप जानते हैं। और वो ये कहते हैं कि भोजन रखने और बनाने का सबसे खराब मेटल अगर कोई है तो एल्यूमिनियम ही है।
सबसे खराब मेटल जिसमें भोजन को आप रखें और भोजन को पकाएँ, वो एल्यूमिनियम ही है। और दोनों वैज्ञानिक, वो कहते हैं नाम नहीं लेना हमारा, इसलिए मैं नहीं ले रहा हूँ, वो ये कहते हैं कि हमारा 18 साल का रिसर्च ये कहता है कि अगर इस एल्यूमिनियम के प्रेशर कुकर का खाना बार बार आप खाते जाओ तो गारंटी है कि आपको डायबिटीज तो हो ही जाएगा, अर्थराइटिस तो हो ही जाएगा, ब्रोंकाइटिस भी होने की पूरी संभावना है और सबसे ज़्यादा टीबी होने की संभावना है, अस्थमा, टीबी, ये सब होने की संभावना। मैं पूछा आपने अब तक कितनी बीमारियों को डिटेक्ट किया, तो उन्होंने कहा 48 बीमारियों को हम डिटेक्ट कर चुके हैं जो प्रेशर कुकर के खाने से ही होती हैं। और ये दोनों रिसर्चर सबसे ज्यादा इन्होंने रिसर्च किया जेलों में। जेल है ना हमारी, वहाँ सभी कैदियों को एल्यूमिनियम के बर्तन में ही खाना मिलता है, आप जानते हैं। तो ये दोनों वैज्ञानिक लखनऊ के हैं, लखनऊ की जेल में, लखनऊ के आसपास की जेलों में इन्होंने बहुत काम किया। वो जेलों में जाते हैं और जो कैदी एल्यूमिनियम के बर्तनों में खाना खाते हैं उनके ऊपर उन्होंने बहुत काम किया। और उन्होंने कहा सबका जीवन कम होता है और जीवन की शक्ति कम होती है, प्रतिकारक शक्ति कम होती है और रोग बहुत जल्दी उनको आते हैं। बाद में मैंने एक छोटा सा काम इसमें ऐड किया, वो वैज्ञानिकों से रिपोर्ट लेने के बाद मैंने ये तय किया कि पता करो कि ये एल्यूमिनियम कब से आया, क्योंकि ये ज्यादा पुरानी चीज नहीं है। तो पता चला सौ सवा सौ साल पहले आया। सौ सवा सौ साल पहले अंग्रेजों की सरकार थी। अंग्रेजों की सरकार के वैज्ञानिकों ने एल्यूमिनियम को हिंदुस्तान में इंट्रोड्यूस कराया। और आपको सुनकर हैरानी होगी कि अंग्रेजों की सरकार का जो पहला नोटिफिकेशन आया एल्यूमिनियम के बर्तन बनाने का, वो जेल के कैदियों के लिए ही आया। और उनका यह तय हुआ था कि जेल के कैदियों को एल्यूमिनियम के बर्तनों में ही भोजन दिया जाए, क्योंकि ये सब भारत के क्रांतिकारी हैं और अंग्रेजों को इन्हें मारना है। उस जमाने में आप जानते हैं जेल में कोई भी होता था तो वो क्रांतिकारी होता था। भगत सिंह हो या ऊधम सिंह चंद्रशेखर हो या अशफाक उल्ला, राजेंद्रनाथ लाहिड़ी हो या ठाकुर रोशन सिंह, ये सब तो क्रांतिकारी थे जो जेलों में जाया करते थे अंग्रेजों के जमाने। इनको जानबूझकर एल्यूमिनियम के बर्तन में ही खाना देना है ताकि ये जल्दी मरे या मरने की स्थिति में आ जाए। तो समझबूझकर अंग्रेजों की सरकार ने एल्यूमिनियम के बर्तन इस देश में इंट्रोड्यूस किए। अब परिणाम क्या हुआ, अंग्रेज तो चले गए, लेकिन जेलों में आज भी ये नियम चल रहा है कि भोजन एल्यूमिनियम के बर्तनों में ही दिया जाएगा। अंग्रेज चले गए फिर भी ये काम चल रहा है। और अब मुश्किल ये हो गई है कि वो जेलों से हमारे घर में आ गया।
और हमारे घरों से ज़्यादा गरीबों के घर में आ गया। ज़्यादा गरीब लोगों के भोजन तो सारे एल्यूमिनियम के बर्तनों में ही बन रहे हैं। और वो बेचारे बिना जाने बूझे ट्यूबरकुलोसिस और अस्थमा जैसी बीमारियों के शिकार हो रहे हैं। तो बागवट जी का सूत्र तो बहुत सरल है, सिंपल है कि जो भोजन को बनाते समय सूर्य का प्रकाश या पवन का स्पर्श ना मिले, वो भोजन कभी नहीं करना। मैंने उदाहरण के लिए आपको समझा दिया कि प्रेशर कुकर का भोजन नहीं करना, क्योंकि ये जहर है। एक और चीज़ है अपने घर में, रेफ्रिजरेटर। रेफ्रिजरेटर भी एक ऐसी वस्तु है, एक ऐसी डिवाइस है, एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसमें सूर्य का प्रकाश नहीं जा सकता, पवन का स्पर्श भी नहीं हो सकता। और एक तीसरी चीज़ है अपने घर में, माइक्रोवेव ओवन। इसमें भी सूर्य का प्रकाश नहीं जा सकता, पवन का स्पर्श नहीं हो सकता। मतलब सीधा सा यह है कि आधुनिक तकनीकी से बनी हुई चीज़ें जो हमारे घरों में आई हैं पिछले पंद्रह बीस वर्षों में, भागवत जी के अनुसार इनमें रखा हुआ, पकाया हुआ भोजन विष है तो ना करें। नहीं तो क्या होगा? आप कहेंगे जी हम तो करेंगे, हम तो छोड़ नहीं सकते प्रेशर कुकर को, हम तो छोड़ नहीं सकते रेफ्रिजरेटर को, हम तो छोड़ नहीं सकते माइक्रोवेव ओवन को, क्योंकि इसमें भोजन से समय बचता है। मेरा बहुत सारी माताओं और बहनों से तर्क हुआ है, वो ये कहते हैं कुकर में खाना बनाने से समय बचता है। तो मैं उनसे पूछता हूँ, ठीक है समय बचता है, तो बचे हुए समय का क्या करती हैं? तो ज़्यादातर माताओं बहनों का उत्तर है, सास भी कभी बहू देखते हैं। इधर प्रेशर कुकर में खाना बना के समय बचा, फिर हमने टीवी के सामने वो समय इन्वेस्ट कर दिया, तो नेट रिज़ल्ट क्या? और फिर मैं जब उनको समझाता हूँ कि ये जो आपने आधा घंटा या एक घंटा समय बचाया भोजन पकाने में, ये आपका घंटों घंटों हॉस्पिटल में खराब कराएगा। तब दो घंटे रोज के हिसाब से मान लो बचा लिया और साल भर में आपने सात आठ सौ घंटे बचा लिए, कल्पना करो। फिर एक दिन हॉस्पिटल में भर्ती हो गए और दो चार महीने वहाँ निकल गया, नेट रिज़ल्ट क्या? वही शून्य का शून्य। तो ये एक सूत्र है जिस पर मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि भोजन को बनाते समय, पकाते समय कोई ऐसी वस्तु जहाँ सूर्य का प्रकाश ना जाता हो, पवन का स्पर्श ना होता हो, वो ना करें। अब इसमें विश्लेषण की ज़रूरत है। बागवती जी तो लिख के चले गए, अब ये क्यों का जवाब हमें ढूंढना है और इसमें ज़रूरत हो तो आधुनिक विज्ञान की मदद भी लेनी है। मॉडर्न साइंस ने कुछ लॉजिक डेवलप किए हैं, कुछ ऑब्जर्वेशंस उन्होंने दिए हैं, तो उनकी मदद से ये क्यों ना करें, क्या कारण है, यहाँ से अब बात मैं शुरू करता हूँ। आधुनिक विज्ञान क्या कहता है प्रेशर कुकर के बारे में, ये जाने। प्रेशर कुकर एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो खाने को जल्दी पकाती है।
यह है सीधा सा मतलब। अब खाने को जल्दी पकाने के लिए ये प्रेशर कुकर क्या करता है? जो भोजन आपने उसमें अंदर रखा है पकने के लिए उस पर, और जो पानी डाला है आपने भोजन पकाने के लिए उस पर अतिरिक्त दबाव डालता है। यह है प्रेशर, प्रेशर माने दबाव। तो अतिरिक्त दबाव डालने की टेक्नोलॉजी है प्रेशर कुकर। और ये अतिरिक्त दबाव कहाँ से आता है? प्रेशर कुकर में आपने दाल डाली, ऊपर से पानी डाला, थोड़ा हल्दी मसाले डालकर बंद करके रख दिया। अब उसमें वो एक सीटी लगा दी। वो सीटी लगाई, यही सबसे खतरनाक चीज है पूरे प्रेशर कुकर के। सीटी ना लगाएँ तो आपका प्रेशर कुकर आपके लिए अच्छा है। सीटी लगाते ही क्या करता है, पानी गर्म होगा। आप जानते हैं पानी गर्म होने से वाष्पीकरण शुरू होता है, वेपराइजेशन शुरू होता है। तो पानी की वाष्प प्रेशर कुकर में चारों तरफ इकट्ठी हुई, वो वाष्प जो है ना, वो दबाव डालती है। किस पर? दाल पर, चावल पर, सब्जी पर। ये दबाव डाल के होता क्या है, दाल एक कल्पना करिए, अरहर की दाल, थोड़ी देर के लिए कल्पना, अरहर की दाल के छोटे छोटे टुकड़े, एक दाल को तोड़कर दो टुकड़े, जिसको द्विदल कहते हैं, जैन समाज के लोग तुरंत समझ में आ जाएँगे, द्विदल, चने की दाल, अरहर की दाल, ये सब द्विदल है। इसको तोड़कर आपने दाल बनाई है। अब ये दाल पानी में पड़ी है, नीचे से गर्म और ऊपर से भाप का दबाव, तो ये दाल जो है ना फट जाती है। फटना समझते हैं? वो दरकना शुरू हो जाता है। उसके अंदर के जो मॉलिक्यूल हैं, दाल को, दाल के अंदर जो अणु हैं, वो अणु एक दूसरे को जो जकड़ कर बैठे हुए हैं, ये पानी का प्रेशर उन अणुओं को तोड़ता है और दाल दरकना शुरू होती है। वो दाल दरक जाती है और पानी इतना गर्म होता है तो उबल जाती है, पकती नहीं है, उबलती है। पकना और उबलने में अंतर है। तो उबल जाती है और दरक जाती है। आप खोलते हैं, पाँच मिनट बाद आपको लगता है दाल पक गई है। पक नहीं गई है, वो थोड़ी सॉफ्ट हो गई है, नरम हो गई है, क्योंकि नीचे से गर्मी पड़ी, ऊपर से प्रेशर पड़ा वाष्प का, वो पकी नहीं है, उबल गई है और उसका सॉफ्टनेस बढ़ गई है। तो आपने खा लिया तो आपने कहा पकी हुई दाल खा ली। माफ करिए, दाल पकी हुई नहीं है। फिर आप बोलेंगे जी पकी हुई दाल और इस दाल में क्या अंतर है? पकी हुई दाल का आयुर्वेद में एक सिद्धांत है। आयुर्वेद में वैसे सभी सिद्धांत हैं, उसमें से एक मैं आपसे बता रहा हूं। आयुर्वेद चिकित्सा ये कहती है कि जिस वस्तु को खेत में पकने में जितना ज्यादा समय लगता है, जिस वस्तु को पकने में खेत में जितना ज्यादा समय लगता है, भोजन रूप में पकने में भी उसको ज्यादा समय लगता है। अब अरहर की दाल की बात करें, आप में से थोड़ा भी गाँव से जुड़ा हुआ कोई व्यक्ति होगा तो आप जानते हैं अरहर की दाल को खेत में पकने में कम से कम सात से आठ महीने लगता है।
कम से कम सात से आठ महीना लगता है। क्यों? अरहर की दाल में जो कुछ भी है, जिसको आप न्यूट्रिएंट के रूप में जानते हैं माइक्रो न्यूट्रिएंट के रूप में जानते हैं, सूक्ष्म पोषक तत्व के रूप में जानते हैं, वो मिट्टी से दाल तक आने में सबसे ज़्यादा समय लगता है। ये जो मिट्टी है ना, खेत की, ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का खजाना है। खेत की मिट्टी में कैल्शियम है, खेत की मिट्टी में आयरन है, खेत की मिट्टी में सिलिकॉन है, कोबाल्ट है, जिप्टन है, जोरोन है, ये सब माइक्रो न्यूट्रिएंट्स खेत की मिट्टी में है। ये पौधे की जड़ में आते हैं, जड़ से तने में आते हैं, तने से फल में आते हैं, इस पूरी क्रिया में बहुत समय लगता है। तो इसलिए दाल को पकने में समय लगता है। तो आयुर्वेद ये कहता है कि जिस दाल को खेत में पकने में ज़्यादा समय लगा, उसको घर में भी पकने में ज़्यादा समय लगना चाहिए। क्यों? ये जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स धीरे धीरे एब्जॉर्ब हुए हैं दाल में, खींच कर आए हैं दाल में, इनको डिसॉल्व होने में भी धीरे धीरे ही समय लगेगा। आप दाल क्यों खाना चाहते हैं? आप दाल खाना चाहते हैं प्रोटीन के लिए। प्रोटीन कहाँ से आएगा? ये जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का कलेक्शन दाल में इकट्ठा है, इनके टूट जाने पर, बिखर जाने पर। तो वो बिखरने और टूटने में उसको देरी लगने वाली है, क्योंकि आने में देरी लगी है। यह प्रकृति का सिद्धांत है, आयुर्वेद का नहीं कहना चाहिए, प्रकृति का सिद्धांत है। बच्चे को पेट के अंदर गर्भाशय में विकसित होने में समय लगता है। दुनिया में हर चीज़ को विकसित होने में समय लगता है, जल्दी कुछ नहीं होता, इसलिए दाल भी जल्दी नहीं पकती, बच्चा भी जल्दी नहीं होता। सभी चीज़ों में यह है, प्रकृति का नियम है। और प्रकृति का दूसरा नियम है कि जिन चीज़ों को पकने में, बड़ा होने में ज़्यादा समय लगा है, उनको डिसॉल्व होने में भी ज़्यादा समय लगेगा। और दाल जब डिसॉल्व होगी तब उसके प्रोटीन्स आपको मिलेंगे भोजन में। इसीलिए आप दाल खा रहे हैं ताकि आपको प्रोटीन की कमी पूरी हो। कुछ विटामिन्स आपको चाहिए, कुछ प्रोटीन्स आपको चाहिए, कुछ और दूसरे अंश आपको चाहिए। तो आयुर्वेद का नियम बिल्कुल सीधा है कि दाल ज़्यादा देर में पकी है तो घर में भी ज़्यादा देर में पके। अब मेरे समझ में आया कि हमारे पुराने लोग जो बुज़ुर्ग थे वो कितने बड़े वैज्ञानिक थे। मैं एक बार जगन्नाथपुरी गया था, आप भी गए होंगे। तो वहाँ भगवान का प्रसाद बनाते हैं तो प्रेशर कुकर में नहीं बनाते, आप जानते हैं। हालाँकि वो चाहें तो प्रेशर कुकर रख सकते हैं, क्योंकि जगन्नाथपुरी के मंदिर के पास करोड़ों रुपए की संपत्ति है। तो मैंने मंदिर के महंत को पूछा कि ये भगवान का प्रसाद माने वहाँ दाल और चावल मिलता है प्रसाद के रूप में, वो मिट्टी की हांडी में क्यों बनाते हैं आप? आप में से जो भी गए हैं जगन्नाथपुरी, आप जानते हैं, वो मिट्टी की हांडी में दाल मिलती है और मिट्टी की हांडी में चावल मिलता है या खिचड़ी मिलती है, जो भी मिलता है प्रसाद के रूप में। तो मैंने महंत को पूछा कि आप ये मिट्टी की हांडी में ही क्यों बनाते हैं? तो उसने एक ही वाक्य कहा, मिट्टी पवित्र होती है।
तो ठीक है, पवित्र होती है, ये हम सब जानते हैं। लेकिन वो जो नहीं कह पाया महंत, वो आपको मैं कहना चाहता हूँ कि मिट्टी न सिर्फ़ पवित्र होती है, बल्कि मिट्टी सबसे ज़्यादा वैज्ञानिक होती है। क्योंकि हमारा शरीर मिट्टी से बना है, मिट्टी में जो कुछ है वो शरीर में है, और शरीर में जो है वो मिट्टी में है। हम जब मरते हैं ना और शरीर को जला देते हैं तो 20 ग्राम मिट्टी में बदल जाता है पूरा शरीर। 70 किलो का शरीर 80 किलो का शरीर मात्र 20 ग्राम मिट्टी में बदल जाता है, जिसको राख कहते हैं। और इस राख का मैंने विश्लेषण करवाया एक लेबोरेटरी में तो उसमें कैल्शियम निकलता है, फास्फोरस निकलता है, आयरन निकलता है, जिंक निकलता है, सल्फ़र निकलता है 18 माइक्रो न्यूट्रिएंट्स निकलते हैं मरे हुए आदमी की राख में। ये सब वही माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं जो मिट्टी में है। इन्हीं 18 माइक्रो न्यूट्रिएंट से मिट्टी बनी है, यही 18 माइक्रो न्यूट्रिएंट शरीर में है जो मिट्टी में बदल जाता है। तो महंत का कहना कि मिट्टी पवित्र है, वो बहुत वैज्ञानिक स्टेटमेंट है। बस इतना ही है कि वो उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता। एक्सप्लेन क्यों नहीं कर सकता? आधुनिक विज्ञान उसने नहीं पढ़ा या उसको मालूम नहीं है, लेकिन आधुनिक विज्ञान का रिज़ल्ट मालूम है। पवित्रता रिज़ल्ट उसे मालूम है, विश्लेषण नहीं मालूम, वो हमारे जैसे मूर्खों को मालूम है। मैं अपने को उस महंत की तुलना में मूर्ख मानता हूँ। क्यों? क्योंकि मुझे ये विश्लेषण करने में तीन महीने लग गए, वो बात तीन मिनट में समझा दिया कि मिट्टी पवित्र है। तो ये मिट्टी की जो पवित्रता है, उसकी जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कैपेसिटी या कैपेबिलिटी है, उसमें से आई है। तो मिट्टी में दाल आई है, दाल आपने पकाई है, तो वो महंत कहता है कि मिट्टी पवित्र है, इसलिए हम मिट्टी के बर्तन में ही दाल पकाते हैं, भगवान को पवित्र चीज़ ही देते हैं, अपवित्र चीज़ भगवान को नहीं दे सकते। अच्छा, मैं वो दाल ले आया और भुवनेश्वर लेके गया, पुरी से भुवनेश्वर। भुवनेश्वर में सीएसआईआर का एक लेबोरेटरी है, council of science and industrial research का लेबोरेटरी है, जिसको रीजनल रिसर्च लेबोरेटरी कहते हैं। तो वहाँ ले गया, कुछ वैज्ञानिकों से कहा ये दाल है, उन्होंने कहा हाँ हाँ ये पुरी की दाल है। मैंने कहा इसका विश्लेषण करना है, इस दाल में क्या है। तो उन्होंने कहा यार ये तो बड़ा मुश्किल काम है, छह आठ महीने लगेगा। मैंने कहा ठीक है फिर भी। तो उन्होंने कहा हमारे पास पूरे इंस्ट्रूमेंट नहीं है, हमारे पास जो जो चाहिए वो नहीं है, आप दिल्ली ले जाओ तो बेहतर है। तो मैंने कहा दिल्ली ले गया तो खराब तो नहीं होगी? उन्होंने कहा नहीं होगी, क्योंकि ये मिट्टी में बनी है। तो पहली बार मुझे समझ में आया मिट्टी में बनी है तो खराब नहीं होगी। तो मैं ले गया दिल्ली तक, सच में ले गया। और भुवनेश्वर से दिल्ली पहुँचने में आप जानते हैं करीब करीब 36 घंटे से ज्यादा लगता है। दिल्ली में दिया, कुछ वैज्ञानिकों ने उस पर काम किया और उनका जो रिजल्ट है, जो रिसर्च है, जो रिपोर्ट है, वो ये है कि इस दाल में एक भी माइक्रो न्यूट्रिएंट कम नहीं हुआ पकाने के बाद भी।
इस दाल में एक भी माइक्रो न्यूट्रिएंट कम नहीं हुआ पकाने के बाद भी। फिर मैंने उन्हीं वैज्ञानिकों को कहा कि भैया प्रेशर कुकर की दाल का भी जरा देख लो। तो उन्होंने कहा, ठीक है, वो भी देख लेते हैं। तो प्रेशर कुकर की दाल को जब उन्होंने रिसर्च करके देखा तो उन्होंने कहा, इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स बहुत ही कम है। मैं पूछा, परसेंटेज वाइज बता दो। तो उन्होंने कहा, अगर अरहर की दाल को मिट्टी की हांडी में पकाओ और 100 प्रतिशत माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं तो कुकर में पकाने में तेरह प्रतिशत ही बचते हैं, सत्तासी प्रतिशत नष्ट हो गए। मैं पूछा, कैसे नष्ट हुए? तो उन्होंने कहा, ये जो प्रेशर पड़ा है ऊपर से और इसने दाल को पकने नहीं दिया, तोड़ दिया, मॉलिक्यूल्स टूट गए हैं, तो दाल तो बिखर गई है, पकी नहीं है, बिखर गई है, सॉफ्ट हो गई है। तो खाने में हमको ऐसा लग रहा है कि ये पका हुआ खा रहे हैं, लेकिन वास्तव में वो नहीं है। पके हुए से मतलब ये होता है कि जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स आपको कच्चे रूप में शरीर को उपयोग नहीं आते, उनको आप उपयोगी बना लें, इसको पका हुआ कहते हैं आयुर्वेद में। जो सूक्ष्म पोषक तत्व कच्ची अरहर की दाल खाने में शरीर को उपयोगी नहीं आएँगे, वो उपयोगी आने लायक बनाए, उसको पका हुआ कहा कहा जाता है या कहेंगे। तो उन्होंने कहा कि ये मिट्टी की हांडी की दाल बहुत बहुत क्वालिटी में ऊँची है, बशर्ते कि आपके प्रेशर कुकर की। और दूसरी बात तो आप सभी जानते हैं, वो मुझे सिर्फ़ रिपीट करनी है कि मिट्टी की हांडी की बनाई हुई दाल को खा लीजिए तो जो उसका स्वाद है वो ज़िंदगी भर नहीं भूलेंगे आप। इसका मतलब क्या है? भारत में चिकित्सा का और शास्त्र पाक कला का ऐसा विज्ञान विकसित हुआ है जहाँ क्वालिटी भी मेंटेन रहेगी और स्वाद भी मेंटेन रहेगा। तो मिट्टी की हांडी में बनाई हुई दाल को खाएँ तो स्वाद बहुत अच्छा है और शरीर की पोषकता उसकी इतनी ज़बरदस्त है कि दाल का सही खाने का मतलब उसमें है। तब मैंने गांव-गांव घूमता रहता हूँ तो पूछना शुरू किया, तो बोलते हैं लोग कि ज़्यादा नहीं, 30-40 साल पहले सब घर में मिट्टी की हांडी की दाल थी। मेरी दादी को पूछा तो दादी कहती है कि हम तो ज़िंदगी भर मिट्टी की दाल ही खाते रहे। तब मेरे समझ में आया कि मेरी दादी को डायबिटीज़ क्यों नहीं हुआ। तब मुझे समझ में आया उसको घुटने का दर्द क्यों नहीं हुआ। तब मुझे समझ में आया उसके बत्तीसों दांत मरने के दिन तक सुरक्षित थे, क्योंकि हमने उसका अंतिम संस्कार किया। अगले दिन जब राखी लेने गए तो सारे दांत उसके बत्तीस के बत्तीस निकले। तब मेरे समझ में आया कि चौरानवे साल की उम्र तक मरते समय चश्मा क्यों नहीं लगा उसकी आँखों पे, और जीवन के आखिरी दिन तक अपने कपड़े खुद अपने हाथ से धोते हुए मरी थी।
ये कारण है कि शरीर को आवश्यक माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की पूर्ति अगर नियमित रूप से होती रहे तो आपका शरीर ज़्यादा दिनों तक बिना किसी दूसरे की मदद के काम करता है। तो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स पूरा सप्लाई मिला दाल में, जो खाई थी उसने मिट्टी की हांडी में पका पका के। और न सिर्फ़ दाल पकाती थी वो मिट्टी की हांडी में, बल्कि दूध भी मिट्टी की हांडी में पकाती थी। घी भी मिट्टी की हांडी से ही निकालती थी, दही का मट्ठा भी मिट्टी की हांडी में ही बनता था। अब मेरे समझ में आया कि हज़ारों साल से मिट्टी के बर्तन क्यों इस देश में आए, हम भी एल्यूमिनियम बना सकते थे। देखिए, बात मैं आपसे कहने जा रहा हूँ वो ये कि हिंदुस्तान भी 2000 साल पहले 5000 साल पहले एल्यूमिनियम बना सकता था, क्योंकि एल्यूमिनियम का रॉ मटेरियल इस देश में भरपूर मात्रा में है। बॉक्साइट, हिंदुस्तान में बॉक्साइट के खजाने भरे पड़े हैं। कर्नाटक बहुत बड़ा भंडार, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश बॉक्साइट के बड़े भंडार हैं। हम भी बना सकते थे, अगर बॉक्साइट है तो एल्यूमिनियम बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन हमने नहीं बनाया क्योंकि उसकी ज़रूरत नहीं थी। हमको ज़रूरत थी मिट्टी की हांडी की, इसलिए हमने मिट्टी की हांडी बनाई और उसी पर सारे रिसर्च और एक्सपेरिमेंट किए। इसलिए कुम्हारों की एक पूरी की पूरी जमात इस देश में खड़ी की गई कि तुमको भैया मिट्टी के ही बर्तन बनाने हैं, माने तुमसे बड़ा वैज्ञानिक कौन। अब ये कुम्हार जो इतने बड़े वैज्ञानिक हैं इस देश के, जो मिट्टी के बर्तन बनाकर हज़ारों साल से दे रहे हैं हमारे स्वास्थ्य की रक्षा करने के लिए, हमने उनको नीची जाति बना दिया। हम कैसे मूर्ख लोग। वो नीचे कहाँ है जरा बताइए। अगर प्रेशर कुकर की कंपनी जो बना रही है प्रेशर कुकर वो ऊँचा आदमी है, तो ये कुम्हार नीचा कैसे हो गया? ये ऊँचा नीचा हमने डाल दिया इस देश में, इसी ने देश का सत्यानाश कर दिया। ये ऊँचा नीचा कुछ तो अंग्रेज़ों ने डाला, कुछ अंग्रेज़ों के पहले जो मुसलमान थे उन्होंने डाला, और कुछ अंग्रेज़ और मुसलमानों के जाने के बाद हम काले अंग्रेज़ों ने इसको ऐसा पक्का बना दिया कि कुम्हार इस देश में बैकवर्ड क्लास है, जो सबसे बड़ा वैज्ञानिक काम कर रहा है, मिट्टी के बर्तन बना बनाकर आपके माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को, आपके सूक्ष्म पोषक तत्वों को कम नहीं होने देने के लिए मिट्टी का सिलेक्शन करता है वो। आपको मालूम है हर एक मिट्टी से बर्तन नहीं बनते, एक खास तरह की मिट्टी है वही बर्तन बनाने में काम आती है, और एक खास तरह की मिट्टी है जो हांडी बनाती है, दूसरे खास तरह की मिट्टी में कुल्हड़ बनता है, तीसरे खास तरह की मिट्टी में कुछ और बनता है। ये मिट्टी को पहचानना कि इसमें कैल्शियम ज्यादा, इसमें मैग्नीशियम ज्यादा, इसलिए हांडी इससे बनाओ, और इसमें कैल्शियम मैग्नीशियम कम है इसलिए इसका कुल्हड़ बनाओ, ये तो बहुत बहुत बारीक और विज्ञान का काम है। ये सब कुम्हार कर रहे हैं, हजारों साल से कर रहे हैं, बिना किसी यूनिवर्सिटी में पढ़े हुए कर रहे हैं। तो हमें तो वंदन करना चाहिए, उनके सामने नतमस्तक होना चाहिए। कितने महान लोग हैं। दुर्भाग्य से सरकार की कैटेगरी में वो बैकवर्ड क्लास में आते हैं।
तो ये जो मिट्टी के बर्तन की बात हुई, वो मिट्टी के बर्तन की बात इसलिए कि माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का सब कुछ सामान्य रहता है। इसलिए हमारे यहाँ एल्यूमिनियम के बर्तन या दूसरे मेटल के बर्तन का चलन कम है। भगवान के लिए तो बनाते नहीं, धातुओं के बर्तन में खाना नहीं बनता। सभी मंदिरों में भोजन और प्रसाद ज़्यादातर मिट्टी के। तो आप भी कर लीजिए ये काम। प्रेशर कुकर निकालिए, मिट्टी की हांडी ले आइए। तो आप कहेंगे, जी, दाल देर में पकेगी। सिद्धांत ही वही है दाल का तो। जो देर में खेत में पकी है, वो देर में घर में भी पकेगी। तो आप बोलेंगे, फिर टाइम मैनेजमेंट कैसे होगा? मैं आपको सरल बता देता हूँ। दाल को हांडी में रख के चढ़ा दीजिए, बाकी सब काम करते रहिए। घंटे डेढ़ घंटे में पक जाएगी। उतार लीजिए, फिर खा लीजिए। घंटे डेढ़ घंटे में आपके झाड़ू, पोछा, दूसरे बर्तन साफ़ करना, कपड़े साफ़ करना, या जो भी काम करना है, पढ़ना, लिखना, बच्चों को पढ़ाना, वो करते रहिए, वो दाल पकती रहेगी। ये है बागवट जी का सूत्र कि ऐसा भोजन नहीं करना जो बनाते समय, पकाते समय सूर्य के प्रकाश से वंचित हो और पवन के स्पर्श से वंचित हो। ये तभी संभव है जब आप खुले बर्तन में खाना बनाएँ तो पवन भी अंदर आए और सूर्य का प्रकाश की किरणें भी अंदर आए खुले बर्तन में। और वो खुला बर्तन सबसे अच्छा मिट्टी का हांडी। आप कहें जी मिट्टी की हांडी के बाद अगर कोई चीज़ है तो तो हमारे यहाँ एक मेटल बनता है जिसको आप लोग कहते हैं एलॉय है, कांसा। कांसा आपने सुना है, देख, शायद देखा भी हो कहीं किसी के घर में। तो दूसरा सबसे अच्छा माना जाता है कांसा। तीसरा सबसे अच्छा माना जाता है पीतल। अब ये कांसे और पीतल में भी हमने काम कर लिया कि अरहर की दाल को कांसे के बर्तन में पकाएँ तो उसके सिर्फ़ तीन प्रतिशत माइक्रोन्यूट्रिएंट कम होते हैं 97 परसेंट मेंटेन रहते हैं। पीतल के भगोने में पकाएँ तो सात प्रतिशत कम होते हैं 93 परसेंट बचे रहते हैं। लेकिन प्रेशर कुकर में बनाएँ तो सिर्फ़ सात प्रतिशत बचते हैं, बाकी खत्म होते हैं। अब आप तय कर लीजिए, आपको लाइफ में क्वालिटी चाहिए तो आपको मिट्टी की हांडी की तरफ़ ही जाना पड़ेगा। क्वालिटी ऑफ़ लाइफ की अगर बात आप करेंगे, माने जो खा रहे हैं वो पूरे शरीर में पोषकता दे, ये लाइफ की क्वालिटी की बात आप करेंगे तो मिट्टी की हांडी की तरफ़ ही जाना पड़ेगा। माने भारत की तरफ़ वापस लौटना पड़ेगा इंडिया से। अभी हम हैं इंडिया में, जो बनाया अंग्रेज़ों ने या बना दिया अमरीकियों ने, इस इंडिया से निकल के भारत की यात्रा करनी पड़ेगी। और मैंने पिछले एक दो वर्षों में ये बातें गांव-गांव में कहना शुरू किया है तो इसका परिणाम पता है क्या? कि कुम्हारों की इज़्ज़त बढ़ गई है गाँव में।
गाँव वाले समझते हैं कि ये तो कोई बड़ा काम कर रहे हैं हमारे लिए। और मैं मानता हूँ कि मेरे व्याख्यान की अगर कोई सार्थकता है तो वो ये कि कुम्हारों की इज़्ज़त इतनी बढ़ जाए कि वो पंडितों के बराबर आ जाएँ, क्योंकि वो किसी से नीचे नहीं है, क्योंकि वो किसी से छोटे नहीं है। भले वो मिट्टी के बर्तन बना रहे हैं, बहुत वैज्ञानिक काम वो कर रहे हैं। और मज़े की बात कि वो हांडी बना के आपको 20-25 रुपए में ही दे रहे हैं। प्रेशर कुकर तो ढाई तीन सौ रुपए का है। और सबसे मज़े की बात कि ये हांडी जब खत्म होगी, माने इसकी लाइफ पूरी हो जाएगी तो ये हांडी फिर मिट्टी में मिल जाएगी और फिर वही मिट्टी से हांडी बन जाएगी। दुनिया में ऐसी कोई वस्तु नहीं है। प्रेशर कुकर के बारे में तो नहीं कह सकते आप। बायोडिग्रेडेबल है। तो आप कोशिश करें अपने घर में थोड़ा परिवर्तन करें। अब मैं आखिरी बात जो आज की कह रहा हूँ वो ये, मैंने पिछले दो वर्षों में, मैं होम्योपैथी की भी चिकित्सा करता हूँ। तो बहुत सारे पेशेंट मुझे फ़ोन करते हैं, राजीव भाई ये ये ये। तो मैंने कुछ पेशेंट को खास कर कहा कि देखो भैया, आपको मैं कोई दवा नहीं दूँगा। तो कहने लगे, फिर बीमारी कैसे ठीक होगी? मैंने कहा, एक ही काम करो, मिट्टी की दाल खाना शुरू करो। मिट्टी की हांडी में रखी हुई दाल खाना शुरू करो। चावल खाना है तो मिट्टी की हांडी का। कहने लगे, राजीव भाई, कौन करेगा ये सब? मैंने कहा, आपकी बीवी करेगी या आप करोगे? अगर ज़िंदगी चाहिए तो झक मार के आप करोगे, नहीं तो अमेरिका जाओ, कनाडा जाओ, जर्मनी जाओ, लाखों रुपए खर्च करो, फिर भी झक मार के वापस आओ। डॉक्टर कहेगा, इलाज नहीं है। तो आप देख लो तो जो गंभीर मरीज़ हैं, वो आप जानते हैं वो कुछ भी करेंगे जो आप कहेंगे। तो मेरे पास कुछ डायबिटीज़ के क्रोनिक पेशेंट हैं, बहुत क्रोनिक, जिनका यूनिट, शुगर यूनिट 480 के ऊपर है, ऐसे 100 से ज़्यादा पेशेंट, कुछ गुजरात में है, कुछ राजस्थान में और कुछ बंबई में। मैंने उनको कहा, ध्यान से मिट्टी का बर्तन ले आओ और शुरू करो। अब बर्तन लाने में तकलीफ़ हुई तो कुम्हार को ढूंढना पड़ा तो लेकिन मिल गया। वो आठ से नौ महीना हो गया, नियमित रूप से मिट्टी की दाल और मिट्टी का चावल, माने हांडी की दाल और हांडी का चावल, हांडी की खिचड़ी नियमित रूप से खा रहे हैं। और अब तो उन्होंने मिट्टी का तवा भी ले आया अपने घर में रोटी बनाने के लिए। बाजरे की रोटी बहुत अच्छी बनती है इस मिट्टी के तवे पे, तो रोटी भी उसी की खा रहे हैं। आठ महीने के बाद सबका शुगर टेस्ट किया है तो 480 यूनिट वाला अभी 180 यूनिट पे है, बिना किसी मेडिसिन के, बिना किसी इंजेक्शन के, बिना किसी टॉनिक के। और होम्योपैथी की कोई दवा नहीं दी मैंने उनको। कुछ लोगों को ज़्यादा परेशान थे, दवा भी दो, दवा भी दो, उनको प्लेसिबो दे दिया। प्लेसिबो समझते हैं, खाली गोली, दवा नहीं डाली, तो पेशेंट को लग रहा है कि मैं दवा खा रहा हूँ, दवा खा के अच्छा हो रहा हूँ। मुझे मालूम है कि वो कोई दवा नहीं है, वो प्लेसिबो है, वो अच्छा हो रहा है उस मिट्टी की दाल खा के, मिट्टी का चावल खा के, मिट्टी की खिचड़ी खा के। रिजल्ट ये है। तब मैंने मान लिया कि वाग्भट्ट सच में महान आदमी थे।
वो एक सूत्र लिख गए कि आप ऐसा भोजन मत करो जिसमें सूर्य का प्रकाश ना जाए, पवन का स्पर्श ना हो। तो वो आपके लिए अमृत तत्व है, भोजन नहीं है, वो अमृत जैसा है। ये एक सूत्र पूरा होता है, साढ़े आठ का समय हो गया है। आगे कल दूसरा सूत्र, तीसरा, ऐसे कर करके जो सबसे ज़रूरी पंद्रह है, वो पहले बताऊँगा और उसके आगे बढ़ता जाए। आभार, धन्यवाद।